नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Precious Time में। आज हम बनाएँगे Moong Daal, जो बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होगी, बहुत ही कम समय में, बहुत ही टेस्टी रेसिपी है ये। ठंड में हर हफ्ते एक बार तो इसको ज़रूर बनाना चाहिए, मेरे घर में तो ये ज़रूर बनती है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ली है दो मुट्ठी Moong Daal, जो चार से पाँच मेंबर्स के लिए बहुत होगी। इसे मैंने अच्छे से तीन चार बार पानी से धो लिया था और एक घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। एक घंटे के बाद जब दाल देखा मैंने तो पूरी तरह से फूल चुकी थी। इससे एक तो समय की बचत तो होगी होगी, गैस भी हमारी कम यूज़ होगी, क्योंकि भिगोने से टाइम कम लगता है दाल को पकने में। पानी मैंने निकाल दिया है, दाल को मैंने प्रेशर कुकर में डाल दिया है और पानी हमें इतना डालना है कि दाल हमारी उसमें पूरी तरह से भीग जाए। अब जो दाल में टेस्ट लाने के लिए इसमें मैं डाल रही हूँ पालक। पालक की मात्रा आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे 100 से 150 ग्राम के करीब पालक ली है, जिसे मैंने साबुत ही धो लिया था। फिर काट के इसे मैंने डाला है। इसमें डाल दिया है मैंने नमक आधा चम्मच। ढक्कन पर मैं थोड़ा सा ऑयल इसलिए लगा रही हूँ ताकि जब सीटी आए तो दाल हमारी बाहर फैले ना और आसपास का हमारा एरिया गंदा ना हो। चार सीटी हम इसको दिलाएँगे, उसके लिए एक सीटी फुल पर, बाकी तीन जो हैं वो बिल्कुल लो फ्लेम पर होंगी। तड़के के लिए मैंने छः से सात लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा, इसे मैंने अच्छी तरह से कूट लिया है हाथ से ही। आप चाहें तो इसके लिए चॉपर या मिक्सी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हरी मिर्च मैं आपको बताना भूल गई थी, वो भी मैंने इसमें डाली है। आप चाहें तो अपने हिसाब से तीखा जितना आप खाते हैं इस्तेमाल कर सकते हैं। अब एक पैन में लेंगे सरसों का तेल, चार बड़े चम्मच। आप किसी भी तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहें तो देसी घी में भी ये तड़का लगा सकते हैं। आधा चम्मच मैंने लिया है जीरा। जीरा चटक जाने के बाद मैंने इसमें लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट डाला है, जिसे मैं हल्का सा सुनहरा होने तक भून लूँगी, बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर। ये हमारा भुन चुका है लहसुन अदरक का पेस्ट। अब मैंने इसमें डाले हैं दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिन्हें मैंने काट लिया था बारीक, और गैस की फ्लेम को मैंने फ्लेम को फुल कर दिया है। फुल फ्लेम पर हम इसे सुनहरा होने तक पकाएँगे।
प्याज हमारे हो चुके हैं। अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं, क्योंकि हमने दाल में भी नमक मिलाया है, ध्यान रखें नमक ज़्यादा ना हो जाए। अब यहाँ पर मैंने डाला है लाल मिर्च। अगर आप तीखा कम खाते हैं तो आप हरी मिर्च या लाल मिर्च में से कोई भी एक चीज़ डाल सकते हैं। इसको मैं एक बार चला लूँगी और दो से तीन मिनट तक थोड़ा सा भून लूँगी मीडियम फ्लेम पर। दो से तीन मिनट के बाद मैंने इसमें डाले हैं टमाटर। ये भी मात्रा में दो हैं मीडियम साइज़ के, इन्हें काट कर डाला है मैंने। आप चाहें तो प्यूरे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे दो से तीन मिनट तक फुल फ्लेम पर मैं पकाऊँगी अच्छे से, जब तक कि टमाटर हमारे पूरी तरह से पक ना जाएँ। ये आप देख सकते हैं टमाटर ने अपना पूरा रस छोड़ दिया है। इस स्टेज पर हम इसको दबाते हुए मिक्स कर लेंगे अच्छे से, ताकि तड़का हमारा अच्छे से मिक्स हो जाए। आप देख सकते हैं तेल भी छोड़ दिया है कढ़ाई ने। अब इसमें मैंने डाला है आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर। इसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स और चला लेंगे दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर, ताकि मसालों का कच्चा टेस्ट दाल में ना आए। इसे लगातार चलाते रहेंगे और थोड़ा सा पानी का इस्तेमाल कर लेंगे। अगर तड़का हमारा नीचे तले पर लग रहा है, कढ़ाई में लग रहा है, पैन में, तो थोड़ा सा पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसे फिर से पकाएँगे थोड़ी देर के लिए। तड़का जब तक तेल ना छोड़ दे इसे हमें पकाते रहना है और ढककर हम इसे एक मिनट के लिए पका लेंगे। इधर हम अपनी दाल को चेक कर लेंगे जिसको चार विसल आ चुकी हैं। दाल हमारी अच्छे से घुल गई है, बिल्कुल तैयार हो गई है। पानी कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से हम इसको बाद में भी बैलेंस कर सकते हैं, आप देख सकते हैं। बिल्कुल दाल हमारी पककर तैयार है। बाकी जो बची हुई दाल है, जो थोड़ी सी इसमें कसर है, वो इसमें हम बाद में जब पकाएँगे तड़का डालने के बाद तो वो भी एक बार पक जाएगी। अब इधर हम तड़का देख लेते हैं। आप देख सकते हैं तेल हमारा पूरी तरह से छू कढ़ाई ने छोड़ दिया है, इसका मतलब तड़का हमारा लग चुका है। एक बार इसको फिर से मिक्स कर लेंगे सारा और उसी समय हम इसे बिल्कुल साथ ही दाल में ट्रांसफ़र कर लेंगे।
गैस की फ्लेम को यहाँ पर हम कर देंगे बंद। आप देख सकते हैं, देखने में कितना बढ़िया लग रहा है तड़का। दाल भी बहुत टेस्टी बनकर तैयार होगी। सर्दियों में तो मेरे घर में हफ़्ते में एक बार ये दाल बनती ही बनती है। बहुत ही टेस्टी दाल बन कर के तैयार होती है ये। अगर आप इसी तरीके से इसको बनाएँगे तो। अब कढ़ाई में ही मैं दाल वाला पानी वही डालकर या फिर आप बॉयल पानी, उबला हुआ पानी डालकर एक बार इसको चला लें ताकि कढ़ाई में जो तड़का या तेल बचा है वो भी हम इसी में डाल लें। वेस्ट क्यों करना? तो इसको हम एक बार चला लेंगे और फुल फ्लेम पर जब तक उबाल ना आ जाए हम इसे पकाएँगे। इससे दाल हमारी गाढ़ी हो जाएगी और जो थोड़ी बहुत कसर इसमें रहती है ना वो भी पक पक जाएगी दाल हमारी। आधा चम्मच मैंने इसमें डाला है गरम मसाला, एक चम्मच मैंने छोटा डाला है कसूरी मेथी। इसको चला लेंगे अच्छे से और पका लेंगे हम दो से तीन मिनट तक। आप चाहें तो इसको ढककर भी पका सकते हैं। अगर आप जल्दी में हैं या घर में कोई मेहमान आने वाले हैं या आपको कहीं जाना है तो आप इसको एक से दो विसल भी दिला सकते हैं। दाल बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार हो चुकी है हमारी। ठंडे होने पर ये और भी गाढ़ी हो जाएगी, और भी टेस्टी हो जाएगी। सभी मसाले इसके एक साथ मिक्स हो जाएँगे। ये ऊपर की जो झाग है ना, इसे आप ज़रूर निकाल दीजिएगा, क्योंकि ये हमारे शरीर को ख़राब करती है, यूरिक एसिड को बढ़ाती है, जहाँ तक मैं सुना है। इस दाल के ऊपर ये जो झाग होती है, इसे ज़रूर निकाल दें, इसे खाने के साथ ना परोसें। अब परफेक्ट है बिल्कुल, दाल हमारी पक चुकी है। देख सकते हैं आप, गाढ़ी भी हो गई है, अभी और गाढ़ी हो जाएगी ठंडा होने पे, सभी मसाले भी और फ्लेवरफुल हो जाएँगे इसमें हमारी दाल में। तो अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी, लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपको चैनल में आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर वीडियो नहीं भी पसंद आई तब भी आप डिसलाइक का बटन दबा सकते हैं। मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने मेरी वीडियो को देखने के लिए अपना कीमती समय दिया। Thanks for watching.